दिवाली के बाद कोविड की दूसरी लहर आने के संकेत पहले ही दे दिए गए थे। ऐसे में अब यह लगने लगा है कि यह संकेत अब जिले में निरंतर बढ़ते जा रहे मरीजों की संख्या को देखकर कहीं सही तो साबित नहीं हो रहे हैं। इसकी वजह है बीते दो तीन दिनों से जिले में कोविड मुक्त की तुलना में पॉजिटिव मरीजों की संख्या दोगुना रफ्तार से बढ़ती दिख रही है। गुरुवार को जिले में 443 नए पॉजिटिव मरीज मिले, जबकि 12 मरीजों की मृत्यु हो गई। शहर व ग्रामीण क्षेत्र में दिवाली के पहले खरीदी के लिए बाजार में लोगों की काफी भीड़ जुटी थी। उस वक्त कई लोग कोविड प्रतिबंधात्मक नियमों का सरेआम उल्लंघन करते हुए नजर आए, जिसका नतीजा सामने है। बुधवार को जिले में हुई कोविड की कुल टेस्ट की तुलना में पाँच दशमलव बयासी प्रतिशत रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। गुरुवार को इसमें एक दशमलव बाईस प्रतिशत की वृद्धि देखी गई। गुरुवार को शहर में चार हजार आठ सौ तिरपन और ग्रामीण में एक हजार चार सौ चौवालीस सहित सहित कुल छह हजार दो सौ सतानवे टेस्ट की गई। इनमें से सात दशमलव चार प्रतिशत यानी शहर के तीन सौ सत्तावन, ग्रामीण के बयासी और जिले के बाहर के चार सहित 433 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसी के साथ जिले में कोविड संक्रमितों की कुल संख्या एक लाख सात हजार छह सौ छप्पन पर पहुंच गई है। गुरुवार को शहर के 170 व ग्रामीण के केवल चौपन सहित 224 लोगों को छुट्टी दी गई। इसके साथ जिले में कुल कोविड मुक्त लोगों की संख्या एक लाख पाँच सौ अठानवे पर पहुंच गई है, जबकि मरीज ठीक होने का प्रमाण निरंतर कम होता दिख रहा है। यह बुधवार की तुलना में फिर से शून्य दशमलव अठारह प्रतिशत घटकर तिरानवे दशमलव चौवालीस प्रतिशत पर पहुंच गया है। शहर के दो हजार नौ सौ इक्यावन व ग्रामीण के पाँच हजार सत्तावन सहित तीन हजार पाँच सौ आठ सक्रिय मरीज है। इनमें से एक हजार दो सौ चौसठ मरीजों में सौम्य व मध्यम लक्ष्य होने से वे सरकारी निजी अस्पतालों व कोविड केयर सेंटर में उपचार करा रहे हैं। दो हजार चार सौ तैंतालीस मरीजों में कोई लक्षण नहीं होने से होम क्वारंटाइन में डॉक्टर की सलाह पर उपचार करा रहे हैं। आज जिले में कुल 12 कोविड संक्रमितों की मृत्यु हो गई। इनमें शहर के पाँच, ग्रामीण के तीन और अन्य जिले के चार लोगों का समावेश है। कोविड से मृत्यु का आंकड़ा तीन हजार पाँच सौ पचास पर पहुंच गया है।